Hello friends, welcome back to SEEKHSHA। तो पांच MCQ social security पे ऑलरेडी वन वीडियो देख चुके हैं, दूसरा वीडियो रहेगा, ठीक है। और वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर देना है। ये छोटे-छोटे वीडियोस रखेंगे, कराने को एक वीडियोस में ज़्यादा सवाल भी कराए जा सकते हैं, पर मकसद ये है कि आपका ज़्यादा टाइम ना लिया जाए। और जब भी आप पढ़ाई से ब्रेक में हो, फ्री पीरियड में हो, लंच कर रहे हो, डिनर कर रहे हो, ब्रेकफास्ट कर रहे हो, ठीक है, सैर कर रहे हो, उस टाइम पे इन वीडियोस को आप लगा करके 10 मिनट में सुन सुना के ख़त्म करो, ठीक है। तो पांच MCQ, पिछली बार पिछला जो फर्स्ट वीडियो था उसमें मेनली SYM पे फोकस किया था, इसमें मेनली फोकस करेंगे मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट के ऊपर, ठीक है। मैटरनिटी बेनिफिट अमेंडमेंट एक्ट जो आया था उससे रिलेटेड पांच MCQ देखेंगे। और ये वाली वीडियो खत्म होने तक, पांच MCQs होने तक आप जो है देखोगे कि ऑलमोस्ट आपका मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट अच्छे से कवर हो चुका होगा। ओके, चलो तो पहला सवाल, पहला सवाल है the maternity benefit amendment act 2017 provides the maternity leave of how many weeks for a woman adopting a child of below 3 months of age. तो अगर कोई वुमेन किसी चाइल्ड को एडॉप्ट करती हैं and the age of the child is below 3 months, ठीक है, तीन मंथ, तीन महीने से छोटी उम्र है बच्चे की, तो उनको कितना जो है मैटरनिटी लीव मिलेगा? Option A 10 weeks, 12 weeks, 18 weeks या 26 वीक्स। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन हो सकता है बच्चों के लिए क्योंकि ऑप्शंस जो हैं वो इंटर रिलेट हो रहे हैं, ठीक है। सोल्यूशंस हम एक साथ देखेंगे, पूरा आपको एक्ट क्लियर हो जाएगा, चिंता मत करें, ठीक है। और क्वेश्चन देखते ही वीडियो को 5 सेकंड के लिए, 10 सेकंड के लिए पॉज करना है, क्वेश्चन समझना है और फिर उसको आंसर करने की कोशिश करनी है, ठीक है। उसके बाद आगे देखना है। तो आंसर इस केस में होगा आपका 12 वीक्स। इस केस में आंसर क्या होगा आपका 12 वीक्स। ऑलराइट, 26 वीक्स के साथ कंफ्यूज नहीं होना क्योंकि नॉर्मली अगर, अ, जो वुमेन है वो अडॉप्ट नहीं कर रहे, उनकी खुद की डिलीवरी है, तो इन that case 26 जो है वीक्स का उनको मैटरनिटी लीव मिलता है, लेकिन एडॉप्शन के केस में 12 वीक्स है। दूसरा सवाल, the maternity benefit amendment act provides the maternity leave of how many weeks for the birth of a third child. अगर किसी लेडी का थर्ड चाइल्ड है ये, ठीक है, यानी कि पहले दो डिलीवरीज हो चुकी हैं, ये थर्ड डिलीवरी है, थर्ड चाइल्ड है, तो थर्ड चाइल्ड के केस में मैटरनिटी लीव कितने समय की मिलती है, ठीक है। थर्ड चाइल्ड के केस में मैटरनिटी लीव कितने समय की मिलती है? देखो फर्स्ट और सेकंड में तो 26 वीक्स की मिलती है, तो क्या थर्ड में भी 26 वीक्स की मिलती है या वो कम हो जाती है? तो इस केस में आंसर क्या होगा आपका? इस केस में भी आपका आंसर होगा ऑप्शन ए 12 वीक्स। ओके, तो 26 वीक्स का जो प्रोविजन है वो सिर्फ फर्स्ट टू चाइल्ड्स के केस में है, ठीक है। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता था कि फर्स्ट कितने चिल्ड्रन के लिए 26 वीक्स की मेटर्निटी लीव मिलेगी? ऑप्शन में दे देता हूँ वन टू थ्री फोर, तो आप क्या कह दोगे? दो बच्चों के लिए 26 हफ्ते की मेटर्निटी लीव मिलेगी। थर्ड चाइल्ड ऑनवर्ड जो है 12 वीक मिलेगी। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन, ऑर्गेनाइजेशन में अगर 50 से ज्यादा इंप्लॉई हैं तो उनको क्रेच फैसिलिटी प्रोवाइड करनी पड़ेगी, या तो ऑर्गेनाइजेशन के प्रीमाइसिस के अंदर या फिर वो कितने डिस्टेंस पे होना चाहिए एस्टैब्लिशमेंट से, विद इन कितने डिस्टेंस होना चाहिए एस्टैब्लिशमेंट से। फॉर एग्जांपल ये एक एस्टैब्लिशमेंट है तो इसके कितने डिस्टेंस में क्रेच फैसिलिटी होनी चाहिए। ऑप्शन ए 100 मीटर, 200 मीटर, 350 मीटर या फिर 500 मीटर। क्या आंसर होगा इस केस में? चलिए जल्दी से वीडियो को पॉज करके पहले खुद से आंसर करने की कोशिश करनी है, उससे पता चलता रहेगा कि हमारा रिवीजन स्टेटस क्या है। तो आंसर इसमें होगा आपका 500 मीटर, ठीक है, 500 मीटर या तो इस्टेब्लिशमेंट के अंदर ही होना चाहिए, अगर इस्टेब्लिशमेंट के अंदर नहीं है क्रेच फैसिलिटी तो विद इन 500 मीटर्स होना चाहिए। और ये भी एक इंपॉर्टेंट प्रोविजन है कि क्रेच फैसिलिटी किन के लिए कंपलसरी है, जहां पर 50 इंप्लॉइज हैं। देखो दो कंडीशन है, अगर तो 30 वुमेन है, 30 वुमेन और 50 और मोर इंप्लॉइज, ठीक है, 30 वुमेन और 50 और more employees whichever is less. अगर 50 इंप्लॉइज हैं तो अगर उसमें 10 औरतें भी हैं, ठीक है, तब भी क्रेच फैसिलिटी बनानी पड़ेगी, ठीक है। लेकिन अगर 50 से कम इंप्लॉय हैं, फॉर एग्जांपल सिर्फ 40 इंप्लॉय हैं, लेकिन इन 40 में से 30 इंप्लॉइज जो है वो वुमेन है, तब भी क्रेच फैसिलिटी देनी पड़ेगी। तो 30 वुमेन और 50 employees whichever is less, तो कंपलसरी हो जाएगा क्रेच फैसिलिटी प्रोवाइड कराना। ऑलराइट, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। Next question, a woman employee is permitted to make how many visits to the creche during the working hours? 2019 के UPSC के सिविल सर्विसेज के एग्जाम में ये स्टेटमेंट था। तो UPSC ही आपका EPFO का एग्जाम भी करा रहा है, तो इस तरह की स्टेटमेंट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, social security point of view से इंपॉर्टेंट है। तो एक वुमेन एम्प्लॉय क्रेच फैसिलिटी में कितनी बार मिनिमम उसको मिनिमम विजिट अलाउड होनी चाहिए ड्यूरिंग द वर्किंग आवर्स? 2, 4, 6 या 8? क्या आंसर होगा इस केस में? चलिए इस केस में आंसर होगा आपका ऑप्शन 4। तो मिनिमम 4 विजिट जो है वो वुमेन एम्प्लॉय को अलाउड होंगी क्रेच फैसिलिटी में if her child is there, okay, and during the working hours होगा ये। ऑलराइट, चलो आंसर बी हो जाएगा, ठीक है जी। तो ये आपके इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं मैटरनिटी बेनिफिट अमेंडमेंट एक्ट 2017 के। सबसे पहले 26 वीक्स की मेटर्निटी लीव मिलेगी in case of first 2 children. अगर थर्ड चाइल्ड होता है then for third child, uh, it is 12 weeks, okay, मतलब 2 से ज्यादा अगर बच्चे हो रहे हैं तो फिर 12 वीक्स मेटर्निटी लीव रह जाएगी। ऑलराइट, उसके बाद अगर, uh, मदर जो है वो चाइल्ड अडॉप्ट कर रही है and the age of the child is below 3 months of age, then 12 weeks maternity leave रहेगी।
एम्प्लॉयर्स जो हैं, अगर उस ऑर्गेनाइजेशन में 30 वुमेन या 50 एम्प्लॉयज हैं, जैसे कि मैंने आपको समझाया, तो वहां पर उनको कंपल्सरीली क्रेच फैसिलिटी प्रोवाइड करानी पड़ेगी within fifteen hundred five hundred metres, sorry, okay. And working mothers will be permitted to make 4 visits. The employer may permit a woman to work from home if it is possible to do so. ये भी एक प्रोविजन है इसमें, अगर बच्चा छोटा है 26 वीक्स के बियॉन्ड, अगर, अ, ऐसा कुछ है जैसे फॉर एग्जांपल कोई आईटी कंपनी में काम कर रही है वुमेन एंड उनका काम जो है सारा ऑनलाइन ही होता है, तो, अ, she doesn't you know much ज्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है कि वो ऑफिस में आए, तो एम्प्लॉयर उनको घर से काम करने के लिए प्रोविजन भी दे सकता है। And then every establishment will have to make these benefits available from time of appointment. जब अपॉइंटमेंट होगी तब आपको प्रॉपरली एम्प्लॉइज को बताना है कि हाँ ये आपके सब बेनिफिट्स हैं जो आपको मिलेंगे। ऑलराइट, चलिए एक आखिरी question, fifth question. Under the amended act, that is your Maternity Benefit Amendment Act 2017, the maternity benefits can be claimed how many weeks before the expected delivery? Delivery date से कितने वीक्स पहले जो मैटरनिटी बेनिफिट्स हैं जो अमेंडमेंट एक्ट में लिखे गए हैं वो क्लेम किए जा सकते हैं? 4 वीक्स पहले, 6 वीक्स पहले, 8 वीक्स पहले या फिर 10 वीक्स पहले। ओके, चलो आंसर इस केस में क्या होगा? इस केस में आंसर होगा आपका ऑप्शन सी 8 वीक्स। जो पहला पुराना एक्ट था, जो 1961 का पुराना एक्ट था प्रायर टू द अमेंडमेंट, उसमें 6 वीक्स था, लेकिन अमेंडमेंट के बाद इसको 8 वीक्स कर दिया है। ठीक है, तो डिलीवरी जो एक्सपेक्टेड डिलीवरी डेट है उससे 8 हफ्ते पहले से ये जो बेनिफिट्स हैं वो क्लेम किए जा सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अब 5 क्वेश्चन आपके हो गए हैं। मैटरनिटी बेनिफिट अमेंडमेंट एक्ट से अगर कोई सवाल आ गया social security में, EPFO में, वो गलत नहीं होगा, वो मेरी गारंटी है। ठीक है जी, चलिए तो इस वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही। आई होप मजा आया होगा सबको। किसी को कोई भी डाउट हो तो मेल कर सकते हो sikshit at the rate Gmail dot com पर। ठीक है जी, उसके अलावा आप अगर कोई डाउट हो तो व्हाट्सएप कर सकते हो nine zero four one two double four six eight nine पर। ठीक है, वीडियो को शेयर जरूर करना है, सब्सक्राइब चैनल को जरूर करना है रेगुलर अपडेट्स के लिए। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.